कि यह देखें थ्री भी अच्च के सौगज में आपका थ्री भी अच्च के है आपका में रोड से में रोड से पहला प्लॉट है यह हॉल का डाइमेंशन है आपका बहुत सांदर सा हॉल साइज है 10-18 का हॉल साइज है स्प्लीट एसी का काम किया हुआ है यहां पर साप आपको दिख रहा है यह देखें यह पूरा हॉल का लूख है जो यहां पर ड्राइंग कम डाइनिंग आप प्लान कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से और यह सांदर साइज में आप बालकनी के साथ में आपको किचन है यह देखें जहां पर आपका जो है फ्रीज का इस्पेस आपको यहां पर मिल रहा है पूरा वेंटिलेशन आपको किचन के साथ में आपको यह आपका कॉमन ट्वालेट बात जो वाल हेंगिंग के साथ में होगा आपका ट्वालेट बात वेस्टन फिटिंग एक ये बेड्रूम है आपका जो प्रॉपर 3D वाल पेपर के साथ में प्रॉपर यूज किया हुआ है ये देखें बहुत सांदर सा लूख आ रहा है इसका सारे फ्री होल प्रॉपर्टी है इसमें भी आपका वेंटिलेशन के लिए साथ दिया हुआ है इसका मास्टर बेड्डूम है कस्तमाईज 3D वाल पेपर का यूज किया हुआ है इसके साथ में आपको एक अल्मिरा मिल रहा है टॉइलेट बात यह आपका वेंटिलेशन यह भी ख़च्छ वह अपका इसकेसीस टूइलेशन बात इसके साथ में आपको मिल रहा है जो बढ़ा सा इल्मिरा है यह देखें बहुत संदर सा लूक आ रहा है इसका और फ्रंट साइट का फ्लेट है बिल्कुल पीसफूल एडिया है अपका ये देखें थार्ड वेडरूम ये थार्ड वेडरूम है जिसके साथ में आपकी बलकनी मिल रही है आपको विइनुजो असी का प्रॉविजक्यन है इसकी साथ में और बड़ी सी इसके साथ मैं आपको बलकनी मिल लही है नौER-फेशिंग की बलकनी है तो आपको ज्जैदा कोई प्रावलम होनी नहीं है और यह बिलकुल प्रंट साइड का है यह देखें कि यहांगर ने बड़ी बालकनि आपको मिल रही यहांब यह réfl म्दिझा का यहांժ न भूत यह Paleoी कर यहांगर यहांगर चांद सा लोकेशन है सारी बिल्डर फ्लोर बने हुए है यह देखें इतनी बड़ी आपको बालकनी मिल रही है यह देखें अब मैं बाहर का लोग में दिखाता हूं यह बहुत अच्छा अप्शन है में रोड की प्रापटी है गिंती से कि दो से पांच मिनट आपका मेट्रो से संजाने में लगीगा है यह आपका लिविंग स्पेस है आई यह आपका लिफ्ट का एडिया आगे यह कॉमन पैसेज कि आई है कि यह यह निशे पूरी कार पार्किंग आपको मिल रही है कि यह देखें बाहर का एली वेशन अधिया अधिया कि यह देखें लोकेशन और संदाफ सा लोकेशन है यह में रोड है आपका में रोड से पहला प्लॉट है है तो प्लान करिया है कि इसके के लिए फ्री ओल्ड प्रोपर्टी है लोनेबल थैंक्यू थैंक्यू बेरी मुच्छ झाला हु